गाइज वेलकम बैक दोस्तों टिक टोक पे आए दिन कोई न कोई कपड़े बदलने वाला वीडियो वारल होते ही रहता है जैसा कि कुछ दिन पहले वारल हुआ था डूपटा तेरा नौ रंगदा गाइज इस बार वारल हुआ है एक लड़का और एक लड़की जिहां दोस्त इस तरह के वीडियो शूट करने में और इस तरह के वीडियो को एडिट करने में दोस्तों दो ट्रिक होता है अगर आप दोनों ट्रिक को जान लिए समझ गए तो गाइज इस तरह के क्लोथ चेंजिंग के आप किंग बन जाएंगे आने वाले भविस में दोस्तों जितने भ तो गाइज वीडियो का आप लाइक करने के शाथ-शाथ वीडियो को आप शेयर जरूर कीजेगा ताकि आपके फ्रेंड्स भी दोस्तों इस तरह के वीडियो बनाना सीख सकें और हाँ दोस्तों नए मेहमाने चैनल पर पहली बारा है आपका स्वागत है चैनल को सब्सक्राइ नए कपड़े हैं सबको दोस्तों आपको इकठा कर लेना है ताकि जितना ज्यादा कपड़ा आपके पास रहने वाला है उतनी ही बार दोस्तों आप को लोत को चेंज कर पाएंगे तो गाइस कपड़े सारे आपने इकठे कर लिए अब मैं आपको बताता हूं वीडियो शू आपने होना चाहिए आगी पीछे अगर आप करेंगे तो सायद हो सकता है आपका वीडियो मैच ना हो तो गाइज इस तरह से यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको खतम करना है दूसरी बार आप कपड़ा चेंज करेंगे फिर से यहां से कैमरी की तरफ देखते हू कुछ acting किया था तो गाई यहां पे आप ऐसा कर सकते हैं इस तरह से वीडियो शूट करके जब आप यहां पे लाएंगे तो यहां पे आप हाथ को रोक के इस तरह दोस्तों यहां पर खतम कर सकते हैं फिर से दूसरा कपड़ा चेंज करेंगे कपड़े को पहनने बाद फिर यह कर लिए या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज कीजिए मैं आपको लेटेस्ट काइन मास्टर सेंड कर दूंगा दोस्तों आप चलते हैं काइन मास्टर नो वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है लेकिन वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग और नॉलिजफुल होने वाली वीडिय वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है जो वीडियो आपने नॉर्मल कैमरे से सूट की थी अब दोस्तों यहां पर एक ट्रिक मैं आपको और बता दूं अगर आपके पास कोई कलर का कपड़ा या कोई अगर दोस्तों आपके पास परदा है तो आप अपने बैक्राउंड में उस पोजिशन से स्टार्ट करना है जब दोस्तों आप राइट साइड में घूम जाते हैं या लेफ्ट साइड में दोस्तों कपड़े को आप पहन के घूम जाते हैं जहां से आपको कपड़े को दोस्तों चेंज करना है तो यही से वीडियो को सेलेक्ट करेंगे कहीं चीप जा इस जगह आप मैं फिर से कपड़ा चेंज करके उसी पोजिशन पर आ गया हूँ यही से आपको ट्रिम टू लेफ्ट अप पलेहट करके काड़ देना है उसके बाद दोस्तों जो आप राइट साइड में घूम जाते हैं जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर से आपको इस प्लेट करके काड़ देना है उसके बाद फिर आप कपड़ा चेंज करके उसी पोजिशन पर चले जाएंगे राइट साइड में मैं दोस्तों आपको उसी पोजिशन पर लेके जाता हूँ जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा वही पोजिशन है दोस्तों यहीं से आपको ट्रिम टू लेट अप प्लेट करके काड़ देना है उसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर कुछ अलग किया था मैं हाथ को उपर लेके गया था जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं यही से आपको इस प्लेट करके काड़ देना है उसके बाद दोस्तों जब आप फिर से कपड़ा चेंज करके फिर से अपने हाथ को उपर करते हैं जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसी पोजिशन पर अपने हाथ को उपर किया था यहीं से आपको trim to laptop प्ले हट करके कार देना है उसके बाद यहाँ से OK कर देंगे अब दोस्तों यहाँ पे आप अपने वीडियो को थ्वा भ्यान दिजेगा क्योंकि दोस्तों इससे आपका वीडियो बहुत ही स्मूथ बन जाएगा जिससे आपका वीडियो अट्रेक्टिव लगने वाला है तो दोस्तों एक बार हमने नॉर्मल कटिंग कर लिया है पहले पार्ट पे आते हैं जहां पे आप घूमना इस्टार्ट करते हैं तो लगा सब वीडियो को आगे लेके जाएंगे जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यही से दोस्तों शुरू किया था घूमना तो इसी पोजिजन से आपको वीडियो को स्लेट करना है कहीं चीप जाना है ट्रिम टू लेफ्ट अप पले हैट करके कार देंगे जैसे आप घूम के जहाँ पे बिल्कुल दोस्तों यहाँ पे आप रूपते हैं जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इसी पर से आपको ट्रिम टू राइट अप पले हैट करके कार देना है उसके बाद यहाँ से ओके करेंगे दूसरे पार्ट में दोस्तों जहां से आप बिल्कुल घुमना ही स्टार्ट करते हैं जैसे कि दोस्तों इस तरह से धीरे धीरे सलाइट करके आपको देखना है कहीं चीप जाना है ट्रिम टू लेप्ट अपले हैट करके कार देंगे गुमते हैं बिल्कुल आपको उसी जगा से trim to right of play head करके काड़ देना है उसके बाद यहाँ से okay करेंगे दोस्तो इसी तरह से आपको अपने सारे वीडियो को cutting कर लेना है यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सारे वीडियो को cutting कर लिया मैंने यहाँ पर 2-3 बारी कपड़ा change किया था दोस्तो मैं पहले ही बता चुका हूँ आप इससे ज़्यादा बार कपड़े को change कर सकते हैं अब दोस्तो मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ यहाँ आपका वीडियो कुछ इस तरह से बन जागा जैसे कि यहाँ पर दोस्तो आप देख सकते हैं आपको guys यहाँ पर सर को अपने camera के center में रखना है तो दोस्तो इस तरह से आपका वीडियो complete रचाएगा sound का link आपको description मिल जाएगा आप अपने वीडियो को उस sound पर ले जाकर upload कर सकते हैं वीडियो को share और share करने के लिए आपको share बटन के करना है 720 और 30 रखने के बाद वीडियो को export कर देंगे